आप देख रहे हैं निउस लीडर्स सच है तो खबर है रोजगार हो सारा का सारा इस किताब ने हिंदुस्तान के समविधान ने गरीबों को दिया है अब नरेंद्र मोधी जी ने मन बना लिया है कि वो इसको बदलना चाहते हैं इसको रद करना चाहते हैं इसको खतम करना चाहते हैं बाईयों और बैनों, अगर सम्विधान खतम हो गया, तो जो भी अधिकार आपको मिले है, सारा का सारा, गाइब हो जाएगा, खतम हो जाएगा, आपकी जमीन, आपका जल, आपका जंगल, रेजर्वेशन, पब्लिक सेक्टर, सारा का सारा, गाइब हो जाएगा, और हिंदुस्तान में 22-25 लोगों का राज होगा, ये कौन लोग हैं, ये हिंदुस्तान के हरब पती हैं, अधानी जैसे लोग हैं, जिनकी आँख आपकी जमीन पर, आपके जंगल पर और आपके जल पर है, ये चाहते हैं कि आपका जल, जमीन और जंगल आपसे छीन लिया जाए, और इनके हवाले कर दिया जाए, और ये नर इंद्रमोधी जी के खास मित्र है अदानी का नाम सुनाएं आपने सुनाएं अदानी को प्रधान मंत्री आपकी जमीन आपका जल आपका जंगल देना चाहते हैं हिंदुस्तान में सारे के सारे एरपॉर्ट पावर स्टेशन पोर्ट इंफ्रस्ट्रक्चर सारा का सारा नरेंद्र मोधी जी ने इनी 22-25 लोगों को दिया है मैं छोटा सा उधारन देना चाहता हूं पिछले 10 सालों में नरेंद्र मोधी जी ने आपको बेरोजगारी दी यहां से आदिवासी हुआ प्लायन करते हैं दूसरे प्रदेशों में जाते हैं उन्होंने आपका कर्जा कभी माफ नहीं किया किसानों को सही दाम नहीं दिया महिलाओं की मदद नहीं की मगर हिंदुस्तान के 22 सबसे अमीर लोगों का उन्होंने 16 लाख करोड रुपया कर्जा माफ किया है आप सोचिए 16 लाख करोड रुपय नरेंद्र मोधी जी ने अदानी जैसे लोगों को कर्जा माफ करके दिया 24 साल का मनरेगा का पैसा नरेंद्र मोधी जी ने अदानी जैसे लोगों को दिया है कर्जा माफ किया है मगर किसानों का गरीबों का वो कर्जा माफ नहीं करते हैं हम आपको आदिवासी कहते हैं शब्द के पीचे सोच है आदिवासी का मतलब वो लोग जो हिंदुस्तान के पहले और असली मालिक थे अगर आप हिंदुस्तान के पहले और असली मालिक हो तो आपको अधिकार मिलना चाहिए जमीन का अधिकार मिलना चाहिए जल का जंगल का अधिकार मिलना चाहिए और कॉंग्रेस पार्टी ने ये काम आपके लिए किया पेशा कानून लाए जमीन अधिकरन बिल लाए ट्राइबल बिल लाए और आपका जो हक था वो आपको वापिस दिया अब हम करांतिकारी योजना आपके लिए लाए है ऐसी योजना जो किसी भी सरकार ने पहले नहीं की हो करना छोड़ो किसी सरकार ने ऐसी योजना के बारे में सोचा भी नहीं ऐसा काम हम करने जा रहे हैं बाई और बेनो हिंदुस्तान के सारे के से आरे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी हर गरीब परिवार की लिस्ट बनेगी और हर गरीब परिवार में से जैसे ही आमारी माताएं बेहने आई हैं एक महिला का नाम चुना जाएगा और अगली इंडिया गटबंदन की सरकार उस महिला के बैंक अकाउंट में साल के एक लाख रुपए डालने जा रही है बाईयों और बेहनों महिने के 8500 रुपए साल के एक लाख रुपए हिंदुस्तान के सबसे गरीब परिवारों के बैंक अकाउंट में सीधा हम डालने जा रहे हैं आप सोचिए एक लाख रुपए से आपकी जिंदगी बदल जाएगी नरेंद्र मोदी ने 22 अरब पती बनाए अब हम करोणों लाख पती बनाने जा रहे हैं ये पैसा आपका है GST में आप देते हो देश को ये पैसा आप से मिलता है टैक्स आप देते हो उतना ही टैक्स आप देते हो जितना अदानी देता है मगर ये धन आपको नहीं दिया जाता इसलिए पहली बार इंडिया की सरकार करोणों महिलाओं को बैंक अकाउंट में एक लाग रुपए महीने के 8,500 रुपए ठका ठक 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 देगी और उस दिन तक मिलेगा जिस दिन तक वो परिवार गरीबी रेखा से निकलेगा नहीं जब तक वो परिवार गरीबी रेखा से नीचे होगा उस दिन तक उसे हर महीने 8,500 रुपए साल के 1,000,000 रुपए बैंक अकाउंट में हम देंगे अब आपको होगे यहाँ पे पुर्ष है आपको होगे राहुल जी आपने हमें क्यों नहीं दिया महिलाओं को क्यों दे रहे हो यह सवाल उठेगा मैं आपको बताता हूँ क्योंकि आज के हिंदुस्तान में स्त्री और पुर्ष दोनों बाहर जाके काम करते हैं जॉब करते हैं मजदूरी करते हैं मगर अगर पुर्ष आठ घंटे काम करता है तो हिंदुस्तान की महिला आठ घंटे मजदूरी करती है और फिर घर में आठ घंटे फिर से काम करती है हाँ तो यह जो महिलाएं हैं यह दुगना काम करती है इसलिए इनके बैंक अकाउंट में एक लाक रुपे जाने वाला है अब मैं जानता हूँ अब मैं जानता हूँ कि पैसा उनके बैंक के अकाउंट में जाएगा मगर इसका फाइदा पुर्शों को भी होगा मिलेगा उनके बैंक अकाउंट में जाएगा मगरंत में फाइदा आपको भी होने वाला है कटा कट, कटा कट, कटा कट कल नरेंद्र मोधी आएंगे उनके भाशन में बोलना कटा कट, कटा कट, कटा कट उनसे कहना जो आपने अरब पतियों के लिए किया वो राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी खारगे जी हिंदुस्तान के गरीबों के लिए करने जा रही है भाईयों और बेहनों नरेंद्र मोधी जी ने दो करोण युवाओं को कहा था कि मैं दो करोण युवाओं को रोजगार दूँगा जूटा वाइदा था यहां की कॉटन इंडिस्ट्री खतम कर दी छोटे भी अपारी जो थे स्मॉल और मीडियम बिजनस वाले थे उन सब को खतम कर दिया फैक्ट्रिया बंद करवा दी गलत जी एस्टी और नोट बंदी के कारण जी एस्टी नोट बंदी भाईयों और बहनों अरब पतियों के लिए किया गया था नरेंद्र मोदी अदानी जैसे लोगों की मदद करना चाहते थे इसलिए उन्होंने नोट बंदी और गलत जी एस्टी लागू की इसलिए उन्होंने अगनी वीर्स की मियाल लागू किया है अब दो करोड युवा पूछ रहे हैं नरेंद्र मोदी से पूछ रहे हैं आपने हमें जूट क्यों बोला मैं आपको हिंदुस्तान के युवाओं को रास्ता दिखाना चाहता हूँ हमारे मैनिफेस्टों में हमने एक युवाओं के लिए करांतिकारी काम किया है योजना का नाम पहली नौकरी पक्की जैसे हम मनरेगा में अधिकार देते हैं रोजगार का अधिकार वैसे ही हम हिंदुस्तान के ग्रैजुएट्स को कॉलेज और युनिवर्सिटी ग्रैजुएट्स को डिप्लोमा होल्डर्स को एक अधिकार देने जा रहे हैं आदिवासी युवाओं को गलित युवाओं को पिच्डेवर के युवाओं को जो भी ग्रैजुएट है जिसने भी ग्रैजुएशन की है उसे हम एक साल की नौकरी देने जा रहे हैं उसमें ट्रेनिंग मिलेगी और बैंक अकाउंट में एक लाख रुपए 8500 रुपए कटा कट, कटा कट, कटा कट महीने के महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाएगा और करोणो युवाओं के बैंक अकाउंट में रोजगार का अधिकार मिलेगा और उनको एक लाख रुपए उस काम के लिए दिया जाएगा और अगर उन्होंने अच्छा काम किया तो नौकरी पक्की हो जाएगी, पर्मनन्ट नौकरी हो जाएगी बाईयों और बहनों तीस लाख सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं उनको हम आपके लिए भर देंगे और आपके हवाले वो रोजगार हम दे देंगे मैं जानता हूँ यहाँ पे मनरेगा के मजदूर है नरेंद्र मोधी जी ने आपका लोगसभा में अपमान किया था प्रेस कहती है कि मनरेगा से लोगों की आदत बिगड़ती है आप मजदूरी करते हो उसके लिए आपको पैसा मिलता है मीडिया कहता है आपकी आदत बिगड़ रही है मगर अरब पतियों का कर्जा माफ होता है तो उसको यह विकास कहते है हमने मन बना लिया है आज 250 रुपए मनरेगा के लिए मिलता है आपको 250 मिलता है न? है न? चुनाओ के बाद 400 मिलेगा और जो महिलाएं आंगनवाडी और आशा का काम करती है उनकी आमदनी हम दुगनी करने जा रहे हैं सरकारी आफिसेज में, पबलिक सेक्टर में, सरकारी कमपनियों में नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने, बीजेपी की सरकारों ने ठेकेदारी प्रता शुरू की थी आपको बंदू मजदूर बना दिया है और जब भी ये चाहते हैं, आपको नौकरी से निकाला जा सकता है हम सरकार में और पबलिक सेक्टर में, सरकारी कमपनियों में ठेकेदारी प्रता को बंद करने जा रहे हैं अगर आपको नौकरी मिलेगी, तो पर्मनन्ट नौकरी मिलेगी, अच्छी नौकरी मिलेगी, ठेकेदारी आप नहीं करोगे, ठेकेदारी प्रता नहीं होगी और जो हमारे किसान भाई हैं, आपको मैं स्पेशल मेसेज देना चाहता हूँ आप मेहनत करते हो, मगर जब आपको अनाज बेचना होता है, अपनी मेहनत के लिए आपको पैसे मिलने पड़ते हैं, तब दाम को कम कर दिया जाता है एक्सपॉर्ट पॉलिसी को बदल कर, इंपॉर्ट पॉलिसी को बदल कर, दाम कम कर देते हैं, और हिंदुस्तान के किसान को सही दाम नहीं मिलता इसलिए हम हिंदुस्तान के किसानों के लिए दो काम करने जा रहे हैं सबसे पहले चुनाओ के एक दम बाद हिंदुस्तान के गरीब किसानों का हम कर्जा माफ करने जा रहे हैं और दूसरा काम पहली बार हिंदुस्तान के इतियास में कानूनी minimum support price मतलब हम कानून बनाएंगे कि इस दाम से कम किसान से माल नहीं खरीदा जा सकता है कम से कम दाम का हम कानून बनाएंगे इससे किसानों को जबरदस्ट फाइदा होने वाला है बाई और बेनों आपको हम आदिवासी कहते हैं क्योंकि आप हिंदुस्तान के पहले नागरिक हो आदिवासी शब्द के अंदर अधिकार शब्द मिला हुआ है जब हम आपको आदिवासी कहते हैं तो हम ये भी कह रहे हैं कि आपको जमीन का, जल का, जंगल का अधिकार मिलना चाहिए, वो आपको आदिवासी नहीं कहते, वो आपको वनवासी कहते हैं, ये हर आदिवासी पर अपमान है, आप वनवासी नहीं हो, आप आदिवासी हो, वनवासी का मतलब वो लोग जो जंगल म में रहते हैं बीजेपी कहती है आप वनवासी हो और आस्ते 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 जंगल को खतम कर रहे हैं जंगल खतम हो जाएगा तो फिर आप से कहेंगे भाई आप कहें के नहीं हो आप जंगल आप वनवासी हो जंगल तो खतम हो गया तो आप अब कहीं के नहीं हो चलो जाके बीजेपी का एक नेता आदिवासियों के भविश्य पर आदिवासी युवा पर पिशाप करता है और फिर वीडियो को वाइरल करता है इनको इतनी भी शरम नहीं है यह आपका आप मान करते हैं और फिर आपके पास आकर आपसे वोट मांगते हैं बाईयों और बेहनों इनको आप सबक सिखाईए इनको आप अच्छा सबक सिखाईए और यह जो किताब है जिससे आपको आपके हक मिले रेजर्वेशन मिला इसको यह मिटाना चाहते हैं इसको हम कभी नहीं मिटाने देंगे इस किताब की हम रक्षा करेंगे और आपको जो आरक्षन मिलता है जब मोदी जी आएंगे उनसे पूछना मोदी जी आपका आरक्षन खतम करना चाहते हैं उनके नेताओं ने साफ कहा है कि अगर हमारी सरकार आएगी हम आदिवासियों से दलेतों से पिछडे वर्ग से आरक्षन चीन लेंगे आरक्षन को खतम कर लेंगे और मैं आपको आज यहां बताने आया हूँ वो चीनने की बात कर रहे हैं हम आरक्षन को बढ़ा देंगे 50% से दादा कर देंगे आज 50% का लिमिट है इस लिमिट को हम परे करके 50% के लिमिट को रद करके हम आपका रेजर्वेशन गरीबों का रेजर्वेशन बढ़ा रेंगे यह सवाल आप मोधी जी से पूछिए मोधी जी से आप पूछिए आपके लोग आदिवासियों पे पिशाप क्यों करते हैं आपके लोग समविधान को क्यों रद करना चाहते हैं और आपके लोग आरक्षन क्यों खतम करना चाहते हैं बाकी आप बाते बोलिए मगर देश को बताईए आदिवासियों को बताईए क्या आप सच मुच में आरक्षन को खतम करना चाहते हो हाँ या ना और ये भी बताओ कि आप आरक्षन के लिमिट को 50% से जादा करोगे हाँ या ना ये मेन मुद्दाय चुनाव का भाईयों और बेनो आरक्षन, सम्विधान और गरीबों की रक्षा हम आपको एक लाग रुपे हर परिवार को देने जा रहे है युवाओं को एक लाग रुपे देने जा रहे है किसानों का कर्जम आप करने जा रहे है आशाओ आंगनवारियों की आमदनी दुगनी करने जा रहे हैं मनरेगा को चार सो रुपे करने जा रहे हैं मोदी जी से आप पूछे क्या करूगे आप मोदी जी कोवेड हुआ है मोदी जी आप से कहते हैं भाई और बहनो थाली बजाओ थाली बजाओ ये फरके भाईयों और बेनों हमारे प्रत्याशियों को भारी बहुमत से जिताईए कॉंग्रेस पार्टी को यहां जिताईए और दोनों को लोकसवा में भेजिए ये आपकी वहाँ पे रक्षा करेंगे आपकी आवाज उठाएंगे और आपका जल, जंगल और जमीन उसकी रक्षा करेंगे वहाँ पे आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद और यहां अरुनियादव भी आए हुए है उनका भी मैं यहां स्वागत करता हूँ आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जाहिए